क्या आप Northern Territory के G S M nomination applications के स्टेटस के बारे में जानते हैं? Northern Territory ने इस प्रोग्राम ईयर दो हज़ार इक्कीस व बाईस के लिए सब क्लास चार सौ इक्यानवे नॉमिनेशन के एलोकेशन का इस्तेमाल किया है। अगर आप इस वीज़ा सब क्लास के लिए क्वालिफाइंग रिक्वायरमेंट से मेल खाते हैं तो आपके एक जुलाई दो हज़ार बाईस से बाद नॉमिनेटेड होने की संभावना है। पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को अंत तक देखें और हाँ, वीडियो को लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। ब्रेन ड्रेन कंसल्टेंट्स की ओर से हमारे इमिग्रेशन इन्फॉर्मेशन और news channel A to Z immigration updates में आपका हार्दिक स्वागत है। माइग्रेशन एन टी ने मौजूदा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के तहत एप्लीकेशंस प्राप्त करना और उनका असेसमेंट करना जारी रखा है। आपको बस यह सुनिश्चित करना होगा कि आप अपना नॉमिनेशन एप्लीकेशन जमा करते समय और एप्लीकेशन प्रोसेस के दौरान एन टी नॉमिनेशन क्राइटेरिया और स्टैंडर्ड होम अफेयर्स के क्राइटेरिया दोनों को पूरा करते हैं। यह सुनिश्चित करना भी आपकी जिम्मेदारी है कि इंग्लिश टेस्ट के रिजल्ट्स, स्किल्स असेसमेंट्स आदि के साथ सभी दस्तावेज वैलिड रहें। अगर आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को पूरा करते हैं तो आपको अपना एप्लीकेशन जल्द से जल्द फाइल करना चाहिए। वीज़ा एक्सपायरी की तारीखों के बाद एप्लीकेशंस का असेसमेंट नहीं किया जा सकता है। अगर आपका वीज़ा खत्म हो रहा है तो आपको अपने वीज़ा ऑप्शंस पर पेशेवर सलाह लेनी चाहिए और यह सुनिश्चित करना चाहिए कि आप ऑस्ट्रेलिया में अपने स्टे के दौरान कानून बने रहें। आइए अब Northern Territory के नॉमिनेशन के स्टेप बाय स्टेप गाइड के बारे में जानते हैं। तो पहला कदम होम अफेयर्स के डिपार्टमेंट की रिक्वायरमेंट्स जैसे कि age, English level, skills assessment और माइग्रेशन पॉइंट्स टेस्ट के लिए अपनी एलिजिबिलिटी का असेसमेंट करें। फिर स्किल सेलेक्ट में एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट फाइल करें। उसके बाद ऑनलाइन एप्लीकेशन सिस्टम द्वारा एन टी गवर्नमेंट नॉमिनेशन के लिए एक एप्लीकेशन जमा करें। अगर सक्सेसफुली नॉमिनेट किया जाता है तो आपको अपने वीज़ा के लिए अप्लाई करने के लिए एक स्किल सेलेक्ट इनविटेशन प्राप्त होगा। फिर होम अफेयर्स डिपार्टमेंट की वेबसाइट पर वापस लौटें और अपने इमी अकाउंट के जरिए अपने वीज़ा के लिए एक एप्लीकेशन फाइल करें। आखिर में होम अफेयर्स डिपार्टमेंट आपके वीज़ा एप्लीकेशन पर डिसीजन के बारे में आपको एडवाइस देगा। अगर आपका वीज़ा दिया जाता है तो आपको एन टी में रहने और काम करने के लिए अपनी लॉन्ग टर्म कमिटमेंट्स को पूरा करना होगा। हमें उम्मीद है कि हिंदी भाषा में इमिग्रेशन से जुड़ी ज़रूरी और सही जानकारी पहुंचाने की हमारी कोशिश आपको पसंद आ रही होगी। कृपया कमेंट में अपने सजेशंस और फीडबैक्स ज़रूर दें और हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और हाँ, बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। एक और वीडियो के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। अगर आपको किसी और मदद की ज़रूरत है या फिर आप अपने विदेश जाने के सपने के लिए किसी भी चीज़ में पूछताछ करना चाहते हैं तो आप हमारी रजिस्टर्ड माइग्रेशन कंसल्टेंट्स की टीम के साथ एक एक्सपर्ट काउंसलिंग सेशन बुक कर सकते हैं।